और यूपी में गैर मानिता प्राप्त मदर्से की सर्वे पर भढ़के ओवेसी ने सवाल उठाएं मदर्सों में सर्वे क्यों ये ओवेसी की तरफ से पूछा गया है जब मदद नहीं देते तो सर्वे क्यों तो निजीम मदर्सों से सरकार का क्या लेना देना है मदर्सों को लेकर छूट फिला या ये थमाम बातें वैसे की तरफ से की गई है क्या कुछ का सुनी जरा उनकी सर्टिफिकेट रेकिनाईज करती है तो वो अगर खुद अपने मदर्से खोल कर चला रहे हैं से दारूम डियोबंध है मुबारकपूर मेशरफिया है ऐसे कई बड़े मदर्से है डिफरेंट स्कूल्स ऑफ थाट के उप प्राइवेट मदर्से है जिनका ना सरकार से कुछ लेना देना है ना सरकार उनको कुछ फंडिंग करती है मदर्सा बोड के तरह रेकनाइस है वो सरकार से उसका तालूख गौर्णमेंट से यह सर्वे क्यों करा रहा है मैं अगर मदर्सा खोलता हूँ तो अपने इस्लामी तोर तरीखे उनको सिकाने के लिए इस्लामी फिफ्द सिकाने के लिए उनको मौलाना बनाने के लिए, मुफ्ती बनाने के लिए और स्टेट गौर्वर्मन्ट से तालुक ही नहीं है और सम्विधान के आर्टिकल 30 के तहट मुझे एक fundamental right हासल है कि मैं अपने मदरसे खोलूँ, अपने पसंद के एजूकेशन इंस्टूट्स कोलूँ इसमें सरकार क्यों मुदाखलत करेगी, आप सर्वे क्यों करना चाहरे है आपको इससे लिना देना क्या है कि आप उनकी तंखा दे रहे हैं, जो मदरसा बोर्ट के तहट मदरसे उनकी तंखा तो आप दे नहीं रहे हैं पिछले चार साल से ये मदरसे प्राइवट मदरसे है, अनेडिट मदरसे है और आर्टिकल 30 के जिसको खाइम किया गया है तो स्टेट गवर्मेंट को सर्वे करा रही है तो चलिए अब आपको पूरी खबर बता देते हैं सर्वे रिपोर्ट बेजेंगे तो गयर मानिता प्राप्त मदरसों का सर्वे कराय जा रहा है सरकार की ओर से और उसी को लेकर वो ऐसी की तरफ से बयान चारी किया गया है उत्रप्रदेश में योगी सरकार अलपसंखेक समाज के हितों के लगातार काम कर रही है और जो मुस्लिम युवा है जो उनके लिए मदरसे है उन मदरसों को अच्छी विवस्था हो उसमें और मदरसों के एजुकेशन सिस्टम और अच्छी हो लगातार इसके लिए योगी सरकार काम कर रही है उसी दिशा में हमने कले एक आदेश जारी किया है कि जो अलग अलग जनफदों में ऐसे मदरसे हैं जो गैर मानेता प्राप्त हैं उनका सर्वे होगा